Channel masters in ethical hacking पे। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन के एक बहुत ही ज़बरदस्त टूल के बारे में। गाइज इस टूल पे आज से पहले शायद कोई वीडियो नहीं बना है। इस टूल की खास बात मुझे ये लगी कि इस टूल को क्रिएट करने वाले जो हैं वो अराउंड 25 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस्ड एक पुलिस ऑफिसर्स हैं जो कि ब्राज़ीलियन ब्राज़ील से संबंध रखते हैं। उसके साथ टीचर और ट्रेनर भी हैं। फोरेंसिक में बहुत लंबे समय तक उन्होंने काम किया है। तो फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ कि टूल की खास जो चीज़ें हैं वो क्या हैं। आप देखेंगे टूल का जो नाम है वो है अवीला फोरेंसिक। और इसकी दूसरी अच्छी बात ये भी है कि ये ओपन सोर्स और फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप इसे फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर सकते हैं। इसके जो फंक्शंस और फीचर्स हैं उन्हें देखकर आप वास्तव में ही अचंभित रह जाएंगे कि ये वास्तव में ही बहुत ज़बरदस्त टूल है। इसके बारे में शायद आप लोगों को पहले पता होता तो ये आपके कितनी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देता। गाइस जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इसे बनाने वाले जो हैं वो हैं डैनियल एविला, जो कि टीचर भी हैं फोरेंसिक के अंदर। और आप इसे देखेंगे 1998 से वो टेक्निकली research में वो काम कर रहे हैं। तो उन्होंने काफ़ी सारे टूल्स और बहुत सारी चीज़ों का भी निर्माण किया। अपने एक्सपीरियंस से उन्होंने ये जो टूल बनाया बड़ा ज़बरदस्त है। इसका डाउनलोड लिंक यहाँ पे दिया गया है और डाउनलोड लिंक के साथ साथ बाकी जो डिटेल्स हैं वो भी यहाँ पर दी गई हैं। इसका पब्लिक लाइसेंस है, आप उसे एडिट भी कर सकते हैं, अपनी ज़रूरत के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर हम mobile phone forensic की बात करें तो बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं। देखिए गाइज़, mobile phone आपका लॉक हो गया है, व्हाट्सअप का डेटा आपको नहीं मिल रहा है, किसी ने डिलीट कर दिया है, Instagram की चीज़ें आपको नहीं मिल रही हैं, तो अराउंड अराउंड पंद्रह से ज़्यादा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ये सपोर्ट करता है, जिसमें व्हाट्सअप सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और आप लोगों ने बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ देखे होंगे कि भाई व्हाट्सअप का डेटा नहीं मिल रहा है, किसी ने डिलीट कर दिया है, वो वापस कैसे आएगा। इस तरह की सारी चीज़ें आप इससे बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो टूल को डाउनलोड करना अराउंड थ्री जी बी के करीब ये टूल है और डाउनलोड और इंस्टॉल करना बहुत आसान है। सबसे पहले आपको डाउनलोड कर लेना है, जो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे ही दूंगा, क्योंकि ये एक्सी फाइल है तो विंडो पे आप इसे आसानी से चला सकते हैं। दूसरा, इंस्टॉल करना भी इसे बहुत ईजी है। आप इसे देखेंगे कि इसको इंस्टॉल करने में कोई ज़्यादा टाइम ज़्यादा टाइम जो है वो नहीं लगता है एंड ईजीली ये टूल जो है वो वर्क कर रहा है एंड मतलब बहुत जल्दी ही हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा भाषा का वो हो सकता है, तो इसकी लैंग्वेज जो है वो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। गाइस टूल जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत यूनिक है। इसके फीचर्स जब आप देखेंगे ना, आपको भी लगेगा कि मतलब क्या टूल बनाया है वास्तव में, जो कह सकते हैं कि एक्सपीरियंस व्यक्ति के द्वारा बनाया गया है। इसमें जो हर एक ज़रूरत की चीज़ है वो सब है। तो गाइज आप इसे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लेना, उसके बाद ये कुछ समय में इंस्टॉल हो जाएगा। सॉरी, इंस्टॉल तो हो ही चुका है, ये रन हो जाएगा। उसके बाद मोबाइल डिवाइस आपको कनेक्ट करनी है। मैंने अभी इसमें कनेक्ट नहीं किया हुआ है। इसमें दो चीज़ें, एक तो आपको मोबाइल डिवाइस कनेक्ट करनी है, दूसरा एडीबी पोर्ट को ऑन करना है। तो एडीबी के बारे में नहीं पता तो उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिलहाल हम इसे देखते हैं कि ये टूल किस तरह से काम करता है। आप इसके फंक्शंस और फीचर्स तो देख ही रहे होंगे।
एंड्रॉयड कलेक्शंस मतलब एंड्रॉयड डिवाइसेस जिन्हें ये सपोर्ट करता है, जिनमें एप्पल यानी आईओएस को भी ये सपोर्ट करता है, एप्पल की डिवाइसेस को भी सपोर्ट कर रहा है, एप्पल का फ़ोन जो है उसे भी सपोर्ट करता है। इन सब के साथ देखिए इसमें अलग अलग जो फंक्शंस है वो इसे यूनिक बनाते हैं। जैसे आप इसे देखेंगे digital evidence processor and indexers, ये ब्राज़ीलियन फेडरल पुलिस के द्वारा बनाया गया है, ये भी यहाँ पे लिखा ही हुआ है साफ साफ। दूसरा, इसके अंदर आप फाइलों को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, देखिए mobile phone कनेक्ट करने के बाद ये जो सारा काम है ये यहाँ पे होगा। जैसे आप देख सकते हैं इमेजेस, जो भी इमेजेस हैं फ़ोन से, और यहाँ पे सिर्फ वही इमेजेस नहीं है कि जो फ़ोन के अंदर हैं, इवन जो डिलीट कर दी गई हैं वो फ़ोन भी एक तरह से बैकअप में भी ये काफ़ी हेल्प कर रहा है, रिकवरी में भी ये हेल्प कर रहा है। तो देखिए गाइस, जब हमें किसी भी व्यक्ति के सबूत कलेक्ट करने होते हैं, फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन में यही काम होता है ना, तो उस कंडीशन के हिसाब से जो जो ज़रूरी चीज़ें यहाँ पे सब कुछ है। जैसे कि आप देखो लॉग्स को भी ये यहाँ पे कलेक्ट कर रहा है, तो एग्जैक्टली आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक्सट्रैक्ट करेंगे तो इसकी जो लॉग डिटेल्स हैं वो भी यहाँ पे कैप्चर ये कर लेगा। और मतलब सारा कुछ बहुत सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो वन क्लिक में होती हैं। दूसरी बात, यहाँ पे इनेबल यूएसबी डीबग मोड लिखा है, जो कि आपके फ़ोन की सेटिंग्स में आपको मिल जाएगा। डीबग मोड को ऑन करके रखना है जब भी आप इसे कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ऐसे ही आप यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन एपीके डाउनग्रेड के नाम से यहाँ पे आया है। जियोमी डिवाइसेस के लिए इसने बनाया, जो लोग जियोमी का यूज़ करते हैं फ़ोन, उसमें बताया गया है कि यूएसबी इंस्टॉलेशन अगर डिसेबल है तो एक्सप्लॉइट कर सकते हैं आप एसडी कार्ड और अपनी डिवाइस से, मतलब उसे डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे ये सारा कुछ लिखा हुआ है। एंड uh, इन सभी के अलावा देखिए यहाँ पे एडीबी का बड़ा रोल है, जो कि मैंने शुरू में ही आपको बताया था। तो बैकअप लेने में, डंप करने में ये काफ़ी हेल्प करेगा। मैसेज को डिक्रिप्ट करना, जैसे कि आपने देखा होगा आजकल व्हाट्सएप के जो मैसेजेस होते हैं वो क्रिप्ट 15 को सपोर्ट करते हैं, 14 को भी सपोर्ट करते हैं, इससे पहले क्रिप्ट 11 और 12 को सपोर्ट करने वाले थे। तो लेटेस्ट जो है व्हाट्सएप के डेटाबेस को इनक्रिप्ट करने के लिए भी इसमें जो फॉर्मेट और फंक्शंस है वो दिए गए हैं हमें यहाँ पे। दूसरा, आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन के अंदर के जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनका आप बैकअप ले सकते हैं आप, ताकि आप उन्हें फ्यूचर में यूज़ कर सकें। ये मतलब बहुत काम की चीज़ें हैं। और स्पेशली व्हाट्सअप के लिए तो इसमें देखो अलग अलग जो ज़रूरी चीज़ें हैं ना, हर एक चीज़ यहाँ पे डिफाइन की गई है। यहाँ आप देख सकते हैं ये व्हाट्सअप चैट्स के लिए है, व्हाट्सअप मैसेज स्टोर के लिए अलग दिया गया है, व्हाट्सअप डेटाबेस के लिए अलग दिया हुआ है। ये देखिए प्रीवियस डेटाबेस के लिए भी है। मान लो जैसे अभी सवाल आ रहा था कि मान लो व्हाट्सअप के डेटा को कोई अगर डिलीट कर दे तो ये कैसे काम करेगा। गाइस यूट्यूब पर कुछ चीज़ें होती हैं, यानी कि आप सभी जानते हैं लिमिट्स होती हैं, तो एक लिमिटेड वे तक हम आपको दिखा सकते हैं। बाकी इन सब के अलावा हम एक फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स भी जो है वो जल्दी ही शुरू कर रहे हैं। उसके लिए आप हमारे WhatsApp Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर हमें व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं उस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। बहुत जल्दी ही वो शुरू होने वाला है और यूट्यूब पर ही उसका अनाउंस हम करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जस्ट ये कॉन्टैक्ट्स वगैरह जो हैं उन्हें कर सकता है। स्पेशल डंप का इसमें ऑप्शन दिया गया है, फाइल एंड फोल्डर, एंड आप यहाँ पे देखेंगे ये किसी भी चीज़ को मतलब कहाँ आप स्टोर करना चाहते हैं, डेटा को कॉपी करना चाहते हैं, इवन एंड्रॉयड के ट्रेस में भी जो डेटा होता है उसे भी ये आसानी से यहाँ पे आपको शो कर सकता है। तो गाइज़ ये सारी चीज़ें हो गई। ए एफ लॉजिकल यहाँ पे हो गया। आई ओ एस के लिए स्पेशल ऑप्शन इसने दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। एप्पल मोबाइल बैकअप है ना, ठीक है। एप्पल फ़ोन का जो मोबाइल है, सॉरी एप्पल का जो मोबाइल है आपके पास, उसका बैकअप आप ले सकते हैं ताकि वो डेटा जो है वो ख़राब ना हो। एंड बैकअप बहुत ज़रूरी होता है, कई बार डेटा अगर फॉर्मेट हो जाए, गलती से कुछ भी हो जाए, तो उस कंडीशन में बैकअप आपको हेल्प करता है। तो फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन में ये टूल मुझे इसीलिए अच्छा लगा क्योंकि आप इसके फंक्शंस को देख देख कर आप समझ पा रहे होंगे कि ज़रूरत की जितनी चीज़ें एक फोरेंसिक इन्वेस्टिगेटर को चाहिए, जैसे कि पुलिस डिपार्टमेंट हुआ या दूसरी चीज़ें हुई, या फिर अगर आप फ्यूचर में फोरेंसिक के अंदर काम करना चाहते हैं तब भी आपको इस तरह के जो टूल्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। हम ढूंढते रहते हैं इंटरनेट पे और आसानी से हमें इस तरह के टूल्स नहीं मिलते, मिल भी जाते तो वो हाईली कॉस्ट होती है उनकी, आसानी से हम बाय नहीं कर सकते। लेकिन इसकी ये सारी चीज़ें आप देखिए, व्हाट्सएप व्यूअर यहाँ पे स्पेशली ऐड करके दिया है, हालांकि ये अलग से ऑप्शन होता है, जो लोग देखना चाहते हैं कि व्हाट्सएप के डिलीटेड मैसेजेस को कैसे निकाला जाता है तो ये व्हाट्सएप व्यूअर की मदद से आप कर सकते हैं वो काम बड़ी आसानी से, वो इसमें दिया हुआ है। और हमारी कोशिश ये देखिए Instagram का भी यहाँ पे दिया हुआ है, Instagram का आपका जो अकाउंट है उससे रिलेटेड जो इन्फो है, जैसे कि आपको डाउनलोड करनी है, आपकी स्टोरीज़ है, कमेंट्स है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। कुल मिला के इन्वेस्टिगेशन के तौर पे ये बहुत अच्छा है। रिपोर्ट्स भी ये बना के देता है, आ, सारी की सारी चीज़ें आपने किस किस को टैग किया है उसकी जानकारी यहाँ आप बड़ी आसानी से ले सकते हैं। तो forensic इन्वेस्टिगेशन के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट जो एजेंसीज़ होती हैं उनके लिए काफ़ी बेहतरीन टूल है। तो गाइज़ ये था आज का हमारा वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। जिसमें जितनी ज़बरदस्त चीज़ें बताई गई हैं वास्तव में ही औसम है। अगर आप चाहते हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको लगातार मिलती रहे तो उसके लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए हमारे YouTube channel masters in ethical hacking को, और आपकी कोई भी राय है तो हमें comment बॉक्स में comment करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you friends, good bye.